शहर में उद्योग समवर्धन के लिए जमीन उपलब्द करवाने एवं अन्य संसादनों को उपलब्द करवाने हे तू शिक्षा मंतरी डॉक्टर मोहनियादों की अध्यक्षता में मेला कार्यलाय में बैठक आयोजित की गई शहर के ब्रहसपती भवन में जिलापरशासन के कलेक्टर आशिस सी हैं और कुलपती विक्रम विश्व विध्यालाय वा आला अधिकारियों के साथ प्रदेश सरकार के उच्चे शिक्षा मंतरी मोहनियादों ने मीटिंग की कोरोना संकट के बीच मध्यप्रदेश सरकार महाकाल की नगरी में उद्योग लगाने जा रही है बताया जा रहा है कि प्रदेश के मुख्यमंतरी शिवरास्तियं चोहान की सरकार उज्जेंजिले में 9000 महिलाओं को रोजगार देगी केबिनेट मंतरी डॉक्टर मोहनियादों ने उद्योग विभाग की बैठक में निड़ने लिया है कि रोजगार के नएने अवसर लेकर शहर में अब उद्योग खुले जाएंगे मुख्यमंतरी शिवरास्तियं चोहान इस मामले में गंभीर हैं उन्होंने रेडिमेट का बड़ा उद्योग लगाने के प्रयास की बाद भी कही जिसमें 9000 महिलाओं को रोजगार मिलेगा जब तक प्रदेश सरकार में शिवरास्तियं की सरकार है तब तक हमारी कोशिश रहेगी कि हम प्रदेश में हर संभव प्रयास करें कि शहर से बेरोजगारी को खत्म किया जाए और छोटे से लेकर बड़े उद्योगों को इस्थापित कर बेरोजगार व्यक्तियों को रोज एसे में अब नए उद्धोगों के लिख दरश्टी से कई सारे इंवर्ष्टियों के लोग और आम नए उद्धोग नीती मानने यह सवी मुख्यमिंद्री ने जो अनाउंस की है उस आधार पे बहुत सारे उद्धोग आने की संभावना है तो मेरा प्रयास है कि हमारे अपने में और खास करके उद्धोग की बडी नगरी के जाना जाता था तो लोग चमीन लगा करके इसमें अपने उद्धोग के स्थाबित करना चाहते हैं तो ऊजद्धोग से पर रेटन के लिए रोजगार मिलता लेकिन बड़े पेमाने पर अब रेडिमेट गार्मेंट्स और अन्य-अन्य पोहा क्लस्टर, फुट पार कई सारी इंडस्ट्रियां आने को तयार है उद्रश्टी से जो इंडस्ट्री के दोनों विभाग MSME और Mega Industry, Heavy Industry, Ministry दोनों के अधिकारियों को बिठा करके और कलेक्टर के साथ तालमिल करके हमने कोशिस किये कि हमारे यहां वो जमीन रक्षित करके विभाग को दिलवा दी जाए ताकि उद्धोई वभाग अपनी कारवई करे जिसके माद्यम से उद्धोग लगा जा सके